हाय एवरीवन, मैं हूं dr shalini और मैं हूं एक naturopath, MD in naturopathy. Naturopath अपने पेशेंट का ट्रीटमेंट हमेशा नेचुरल चीज़ों से करता है। तो आज मैं जो टॉपिक लेकर के आई हूँ वो मोस्ट वांटेड है। डेली 10-20 कमेंट मेरे पास रहते ही कि इसके बारे में प्लीज़ बताओ, और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Pink salt मैजिक, जादुई नमक होता है ये, और इसके बारे में मैंने लाइव चैट में भी बात की थी आप लोगों से कि कितनी जादुई ये सॉल्ट है और किस तरह से आपके बॉडी पर बिल्कुल मैजिक करता है और ये किस तरह से कई बीमारियों को दूर कर देता है। और आप जो टमी के प्रॉब्लम से परेशान रहते हैं, जो लोग ये कहते हैं कि मेरा टमी टक नहीं हो रहा है, या जिनको स्वेलिंग की, ब्लोटिंग की बहुत प्रॉब्लम है, वीकनेस की प्रॉब्लम है, हड्डियों की प्रॉब्लम है, हार्मोन की प्रॉब्लम है, जो सॉल्ट से रिलेटेड ब्लोट्स होते हैं और उसकी वजह से म्यूकस, एस्थमा, ब्रोंकाइटिस, जिस भी तरह की एर्थराइटिस होती है या डिसबैलेंस होना हार्मोन का, ये सारा कुछ इस नमक से बहुत अच्छे ढंग से क्योर होता है। तो आइए इसका डिटेल देखते हैं, लेकिन उससे पहले मेरा new channel Q&A with doctor Shalini, इसको सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी से जल्दी 10,000 सब्सक्राइबर बनाइए ताकि आपका आंसर दे पाऊँ। जिन्होंने कर लिया है thank you, thank you, thank you so much, और जिन्होंने नहीं किया है बहुत जल्दी कीजिए। और वहाँ पर मैं पहला वीडियो एक दो दिन में डालने वाली हूँ जो कि पिगमेंटेशन से रिलेटेड होगा, आपके डार्क स्पॉट से रिलेटेड होगा और एक्ने से रिलेटेड होगा। तो जितनी जल्दी सब्सक्राइब करेंगे उतना जल्दी ये वीडियो फ्लोर पर आ जाएगी। तो आइए चलते हैं Pink Salt के बारे में जानते हैं। Pink salt एक ऐसा सॉल्ट है जो पहाड़ों में पाया जाता है, ये समुद्र से नहीं निकलता, इसका पहाड़ होता है जिसका ये टुकड़ा होता है। आप लोग में से 90% लोग सेंधा नमक जानते होंगे और खा भी चुके होंगे। ये है सेंधा नमक जो कि इंडिया में बहुत इजीली और बहुत सस्ते रेट पे मिलती है। ये इंडिया के पार्ट के साइड पे जो पहाड़ होती है, जो सिंध की है, वो वहां से आती है, तो इसलिए सेंधा नमक है। दोनों में Pink Salt और सेंधा नमक में थोड़ा सा फर्क ये होता है कि Pink Salt में मिनरल बहुत बहुत हाई होती है, परसेंटेज हाई होती है, और सेंधा नमक में थोड़ी कम होती है। बट ये है कि मैग्नीशियम, इसके अंदर सोडियम कम और मैग्नीशियम की मात्रा ज़्यादा होती है, जो कि आपके हार्मोन्स पे बहुत अच्छा काम करता है। जिसको भी प्रॉब्लम है हार्मोनल किसी तरह की, उसके लिए Pink Salt बहुत अच्छी होती है। इनफैक्ट सेंधा नमक भी अच्छी होती है, लेकिन जितनी रेड है इसका मतलब हाई इन आयरन है और हाई इन मिनरल है, तभी ये सन रेज से रिएक्ट करके रेड अपना एक ब्राउनिश कलर लेकर के आती है। जिनको भी ब्लड की प्रॉब्लम है, हीमोग्लोबिन की प्रॉब्लम है, इस तरह की कोई प्रॉब्लम है, अगर ब्लड की प्रॉब्लम आपको होगी या आरबीसी रेड ब्लड कार्पसल्स की प्रॉब्लम रहती है, ऐसे में आपको स्वेलिंग हमेशा रहेगा, ब्लोट करोगे और वजन बढ़ेगी, शरीर में पानी की मात्रा ज्यादा हो जाएगी। ये एक बेसिक कारण है, इसलिए मैं बता रही हूँ कि ये नमक थोड़ा सा इंडिया में कॉस्टली होता है क्योंकि इंपोर्ट होकर आ रहा होता है, तो ड्यूटीज काफी लगते हैं, बट इसका रिजल्ट जो है वो कई दवाइयों से ज्यादा जादू भरा है और यूज बहुत कम होता है, क्वांटिटी बहुत कम लगती है, क्योंकि ये नमक होता तो पहाड़ का हिस्सा है लेकिन खारा बहुत होता है।
ये आपके बॉडी के एसिड को और आपके इंटेस्टाइन के एसिड को बैलेंस करता है, कम करता है, ताकि आपका डाइजेशन बहुत अच्छा रहे। जब एसिड ज़्यादा होती है बॉडी में तो कई बार कैल्शियम स्टोर होने का बहुत ज़्यादा खतरा होता है या फिर यूरिक एसिड होने का बहुत ज़्यादा खतरा होता है। तो जिनको भी यूरिक एसिड की प्रॉब्लम है उनके लिए Pink Salt एक वरदान की तरह है। या फिर बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी, गैस अगर रहता है तो आपको Pink Salt ही खाना चाहिए। अगर आप अपने पेंट्री में इसको ऐड करते हैं, मानती हूँ मैं इस चीज़ को, नॉर्मल नमक आपको 20, 25 या 30 रुपए में मिलता होगा जो एक महीने चलता है, लेकिन ये साढ़े तीन चार सौ का आता है वन के जी। लेकिन बहुत सारे मेडिसिन से बहुत अच्छा उपाय है कि ये आप अपने पेंट्री में ऐड करें और इसको अपने दिनचर्या का हिस्सा बनाएं। आप जो खाना खाते हैं उसमें इसको डालें ताकि आपका डाइजेशन बहुत सही रहे और आप जो भी खाएं, नमक सिर्फ आपको खारापन देने के लिए ना हो कि आपका फूड टेस्टी हो जाता है, इनफैक्ट उसके अलावा ये आपके बॉडी में जाके बहुत सारे मिनरल को रिलीज करे, आपको बेनिफिट दे और बहुत ज़्यादा आपको हेल्दी फील कराए और बहुत एक्टिव फील करो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई लोगों के मैं रिव्यू देखती हूँ, इनफैक्ट कमेंट पे है जहां जहां मैंने Pink Salt बताया है और कई लोगों ने ऐड किया है, वो इसका रिजल्ट देख भी रहे हैं, तो ट्राई जरूर करो आप। ये इंस्टेंट इलेक्ट्रोलाइट परफॉर्मर है। इलेक्ट्रोलाइट होता क्या है? जितने भी सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, ये सब इलेक्ट्रोलाइट होते हैं। कहने का मतलब ये, जब आप डिहाइड्रेट फील करते हैं या जब आप अनहेल्दी फील करते हैं, थर्स्ट फील करते हैं, तो जो चीज़ पी के तुरंत से आप एक्टिव हो जाइए वो इलेक्ट्रोलाइट होती है। बट उसको कुछ लोग उसमें शुगर ऐड करके उसको एक म्यूकस का कारण बना देते हैं। बट इसमें इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइट जो है वो परफॉर्म करने का पावर नॉर्मल सॉल्ट से, जो सोडियम क्लोराइड है आपका नॉर्मल टेबल सॉल्ट जो है उससे कहीं ज़्यादा होता है और बहुत इजीली बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, जबकि इसके अंदर सोडियम पोटैश परसेंटेज कम है और पोटेशियम और मैग्नीशियम की परसेंटेज सबसे ज़्यादा होती है। और मैग्नीशियम एक ऐसी चीज़ है जो स्ट्रेस बस्टर होती है, मतलब आपके बॉडी के जो पुलिंग हिस्सा जो होता है, बॉडी स्ट्रेस लेती है, वो हर जगह से, चाहे आपका टमी हो जो ब्लोट हो रहा हो, चाहे आपका हार्ट हो, चाहे आपका ब्लड हो, हर जगह से आपको बहुत ज़्यादा अच्छा फील कराती है। तो इसलिए भी ये इलेक्ट्रोलाइट बहुत एक्टिव इलेक्ट्रोलाइट है। सोडियम इसके अंदर काफ़ी कम होता है और ये ये इलेक्ट्रोलाइट परफॉर्मर फास्ट है, इसीलिए आपके ब्लड प्रेशर को बहुत रेगुलेट करके रखता है। ऐसा नहीं है, मैंने कई एक दो जगह पढ़ा, लिखा है लो ब्लड प्रेशर के लिए सही है या हाई ब्लड प्रेशर के लिए सही है, ऐसा नहीं है। ये रेगुलेट रेगुलेट करके रखता है। इट मीन्स अगर हाई होगा तो वो बैलेंस करेगा, लो होगा तो बैलेंस करेगा। सोडियम की उतनी परसेंटेज है कि आपके लो बीपी को ये बैलेंस करके रखे, और सोडियम की इतनी परसेंटेज है कि अगर आपको हाई बीपी है तो उसको भी बैलेंस करके रखे, एक्स्ट्रा ना होने दे।
एक और मैजिकल गुण, ये आपके बॉडी के पेन, जो इंटरनल पेन होते हैं उसके लिए बहुत अच्छा होता है और आपके स्किन के लिए भी अच्छा होता है। तो अगर वन टीस्पून एक बकेट में आप डिसॉल्व करते हैं, मुश्किल है थोड़ा इसको घुलना, तो आपको एक दो घंटे छोड़ना पड़ेगा और हिलाना ज़्यादा पड़ेगा। अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो बॉडी एक बहुत ख़त्म होती है, दर्द ख़त्म होता है और स्किन की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। इसका हीलिंग सिस्टम ऐसे भी है, इसके पैडल्स आते हैं, टुकड़ा आता है स्लैब का, ऑनलाइन मिल जाता है। अगर उसको आप रख करके उसके ऊपर आप अपने पूरे पैर को दबा के रखें या हाथ को दबा कर रखें तो बॉडी के अंदर से पेन रिलीज होता है। जो एक्स्ट्रा मिनरल है, जो आपके बॉडी में सेलेनियम या कॉपर या आयरन एक्स्ट्रा हो जाती है, जो बादी कर रही होती है आपके शरीर में, वो भी ये तलवे से अब्जॉर्ब करता है या आपके हथेली से, पाम से आपके अब्जॉर्ब कर लेता है। तो ये भी एक अच्छा तरीका, अगर आप स्लैब नहीं भी लेते हैं तो इसका टुकड़ा बहुत इजीली मिल जाता है, उसको भी आप अपने हथेली पे बहुत अच्छे से दबा कर रख सकते हैं और इससे आपके बॉडी की फिजिकल हीलिंग बहुत अच्छी हो जाती है और आप कई डेंजरस मिनरल से बच जाते हैं जो आपको बहुत हद तक परेशान कर रहा होता है। एक चीज़ और फ़ायदा होता है, जो रेज होते हैं, जैसे आपके पास मोबाइल है, कंप्यूटर है, वाईफाई लगी हुई है, केबल का कनेक्शन है, सारे रेज आपके इन्वायरमेंट में ही घूम रहे होते हैं। वो रेज को अब्जॉर्ब करने की शक्ति इस सॉल्ट में होती है। तो अगर घर में इस तरह की पीस कहीं घर पे आप रख देते हैं और हर एरिया में आपको रखना पड़ेगा, जैसे living room, drawing room, kitchen, bedroom, bedroom में सर के पास जहाँ टेबल लैम्प होता है वहाँ, स्टडी टेबल पे, बच्चों के रूम में, तो ये संभावना थोड़ी, ये पॉसिबिलिटीज थोड़ी कम हो जाती है उस रेज की, क्योंकि वो जो आपके आसपास वो आप मोबाइल लेके हमेशा घूमते हो तो वो रेज कम होती है, तो कैंसर होने का खतरा थोड़ा कम हो जाता है इस सॉल्ट से। Pink salt के मार्केट में स्लैब भी आते हैं, शेल्फ जैसा होता है, ट्रे टाइप का, ये Pink salt का बना होता है जिस पे लोग खाना बनाते हैं। इसको गैस पे रख देते हैं, नमक है तो जाहिर सी बात है बहुत इजीली गर्म हो जाएगा और इक्वली स्प्रेड होगी हीट, और काफ़ी बड़ी बड़ी स्लैब होती है, गैस पे अच्छे से रख जाती है और उसके ऊपर खाना बनाते हैं, और जो कि हाईली बेनिफिशियल होता है। ये नमक ऐसा है जो बहुत जल्दी बर्न नहीं होगा। एक बर्तन जो ये लेते हैं ये करीबन दो तीन साल रेगुलर यूज़ करते रहेंगे तो अच्छे से चलेगा। इसको अच्छे से वॉश करके भी रखेंगे तो घिसेगा नहीं। ये अपने आप में मैंने कहा जल्दी से वाटर में डिसॉल्व नहीं होता है, अपने मेडिकेटेड गुण के साथ ही रहता है। इसके अलावा एक गुण होता है जो पैरानॉर्मल एनर्जी के लिए भी आप कह सकते हैं या नेगेटिव एनर्जी के लिए कह सकते हैं। अगर आपके घर में आपको फील होता है कि नेगेटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा है, ये घर में लड़ाइयाँ ज़्यादा होती है, प्यार नहीं है, ऐसे में आपको Pink salt का कैंडल रखना चाहिए, जो कि आपके घर के अंदर, ये नहीं हस्बैंड वाइफ सबका रिलेशनशिप, चाहे आपकी मदर इन लॉ हो, इन लॉज हो या आपके पेरेंट्स हो, आपकी शॉप में कोई प्रॉब्लम हो, ये बहुत अच्छा हील करता है। एग्जैक्टली ये साइंस ही है कि जब नेगेटिव एनर्जी, जब रेज उल्टे पुल्टे होने लग जाते हैं तो आपके ब्रेन पर असर करते हैं, तो आप सफोकेट फील करते हो अंदर से और वो लड़ाई का कारण बन जाता है क्योंकि आप अनहेल्दी फील कर रहे होते हैं। तो ऐसे भी ये कैंडल बहुत अच्छा काम करता है। अगर कैंडल अफोर्ड ना कर सके तो बहुत अच्छा तरीका होता है ये टुकड़ा रखना। ये पीस आप इकट्ठे ले लो, ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता है, और घर के हर हिस्से में एक एक टुकड़ा रख दो और घर के नेगेटिव एनर्जी अपने आप ही खत्म हो जाती है, रेज अपने आप ही खत्म हो जाते हैं। और अगर आपने चूरा लिया है तो एक कटोरी में उसको भर दीजिए, उसके बीच में आप कैंडल जलाइए तो भी वो एक अच्छा काम कर रहा होता है। लेकिन अगर आप सोफिस्टिकेटेड फील करते हैं कि आपको अच्छा रखना चाहिए तो आप कैंडल भी रख सकते हैं, इसकी कैंडल भी मार्केट में आती है। अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है कि लेना कहाँ से है तो लोकल मार्केट में ये मिलता है। अगर आपको नहीं मिलता है लोकली तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और मेरे फर्स्ट पिन कमेंट में होगा, बिल्कुल वहां से ले सकते हैं। तो बिल्कुल Pink Salt को अपने लाइफ में ऐड कीजिए और बहुत बड़ा जादू करने वाला है आपकी ज़िंदगी में। आप खूबसूरत लगेंगे, पेनलेस होंगे, हर तरह की बीमारियां बहुत बहुत हद तक कम हो जाती है। तो डेली यूज़ में इसको बिल्कुल लेकर के आइए। और मेरी ये इन्फॉर्मेशन वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, थम्स अप ज़रूर करें, मेरे वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड एंड फैमिली से ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद हो पाए। प्लेलिस्ट में ऐड करें ताकि बाद में आप इसको देख सकें। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को अगर नहीं किया है तो, ताकि फ्यूचर के अपलोड का अपडेट आपको मिल सके। सब्सक्राइब कीजिए मेरे दूसरे channel Q and A with doctor Shalini को, जिसका लिंक आपको नीचे मिलेगा, ताकि आपके आपके क्वेश्चन का आंसर आपको मिल पाए। तो फिर मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो पे किसी रेसिपी, इन्फॉर्मेशन, स्किन केयर या हेयर केयर के साथ। तब तक के लिए बाय।